दोस्तों, आप सभी ये बात जानते हो कि पिछले लंबे समय से भारत अपने कावेरी इंजन को बनाने की कोशिश में लगा हुआ है। इस इंजन को बनाने में भारत को बहुत ही ज़्यादा अप्स और डाउन देखने को मिल रहे हैं और एक बार को तो ये लगने लगा था कि अब कावेरी इंजन के प्रोग्राम को भारत के अंदर बंद कर दिया जाएगा, लेकिन फिर जीटीआरई यानी कि gas turbine research and establishment ने कावेरी इंजन के एक ड्राई वर्जन को बनाकर तैयार किया और जब इस इंजन की टेस्टिंग की गई उस समय यह पाया गया कि हमारा कावेरी इंजन हमारी उम्मीद से भी बेहतर परफॉर्मेंस को दे रहा है, जिसके बाद इस ड्राई वर्जन के लिए एक आफ्टर बर्निंग सेक्शन को बनाने को लेकर काम शुरू कर दिया गया और उस समय जीटीआरई की तरफ से बताया गया था कि नए आफ्टर बर्निंग सेक्शन के लग जाने के बाद हमारा कावेरी इंजन काफी आसानी से इक्यासी किलो न्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट कर सकेगा और अगर हमारा आफ्टर बर्निंग सेक्शन हमारी उम्मीद पर खरा उतर जाता है तो इस कावेरी इंजन को फिर हम काफी आसानी से अपने तेजस फाइटर जेट में लगा सकेंगे। इस समय हमारे तेजस फाइटर जेट के अंदर जनरल इलेक्ट्रिक का F404 इंजन लगा हुआ है और ये इंजन ड्राई अवस्था में 48.9 किलो न्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट करता है और आफ्टर बर्नर के साथ ये इंजन 78.8 किलो न्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट करता है। लेकिन अमेरिका के इस F404 इंजन के साथ सबसे बड़ी दिक्कत यह है कि जिस समय अमेरिका के F404 इंजन को हम भारत में इस्तेमाल करते हैं उस समय इस इंजन का थ्रस्ट 10% तक कम हो जाता है और ऐसा क्लाइमेट चेंज की वजह से होता है। लेकिन हमारे कावेरी इंजन के साथ में ऐसा कुछ भी नहीं होगा। जैसा कि जीटीआरई की तरफ से बताया गया है कि हमारा कावेरी इंजन इक्यासी किलो न्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट कर सकेगा, तो ये इंजन जितना बताया गया है उतने ही पावर को जनरेट करेगा। इस इंजन में क्लाइमेट की वजह से कोई भी चेंज नहीं आएगा, यानी कि हमारा कावेरी इंजन अमेरिका के F404 इंजन से भारत के अंदर ज्यादा शक्तिशाली होगा। वहीं पर बताया यह भी जा रहा है कि जो हमारे कावेरी इंजन के लिए नया आफ्टर बर्निंग सेक्शन बनाया जा रहा है, इसके लग जाने के बाद हमारा कावेरी इंजन काफी आसानी से पिचासी किलो न्यूटन के थ्रस्ट को भी जनरेट कर सकेगा। और अब से कुछ ही महीने पहले गोदरेज एरोस्पेस को ड्राई कावेरी इंजन की 8 यूनिट बनाने का ऑर्डर दिया गया था, जिनकी अब डिलीवरी भी गोदरेज एरोस्पेस ने करनी शुरू कर दी है। और अब इन इंजनों की टेस्टिंग की जाएगी और अगर ये इंजन हमारे पैरामीटर पर खरे उतर जाते हैं तो उसके बाद हमको ये देखने को मिलेगा कि 2030 तक हमारा कावेरी इंजन पूरी तरीके से बनकर तैयार हो जाएगा और फिर इस इंजन का इस्तेमाल हम अपने तेजस फाइटर जेट में कर सकेंगे, जिससे हमारे तेजस फाइटर जेट की कीमत भी काफी हद तक कम हो जाएगी।